Hello everyone, welcome to my channel Simran's_Vibes with a birthday vlog. और आज है ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर की नाइट और ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को देवी की बर्थडे होती है, मेरे बेबी की बर्थडे होती है। और मैं अपने अपने बेबी बॉय की बर्थडे इस तरह सेलिब्रेट करती हूँ जैसे मेरे लिए कोई ईद, दिवाली या होली या क्रिसमस हो, क्योंकि मेरे लिए ये दिन बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होता है। ऑब्वियसली हर माँ के लिए ये दिन स्पेशल होता है क्योंकि उस दिन मैं माँ बनी थी। और जितनी भी माएँ हैं जो मेरी वीडियो देखेंगी ये मेरी फीलिंग को ज़रूर समझेगी, क्योंकि माँ बनने का जो सौभाग्य है, जो माँ बनने की जो वो होती है, एक जो दिन होता है जब जिस दिन आप अपने बच्चे की माँ बनते हो, वो दिन सबसे ज़्यादा स्पेशल होता है एक औरत की ज़िंदगी में। और भगवान अल्लाह गॉड सब औरत को, हर लड़की को ये सुख ज़रूर नसीब करे। सो, मैं ये अपने बच्चे का बर्थडे मना रही हूँ, थर्ड बर्थडे है इसका। और हमेशा से हम तीनों साल उसका बर्थडे इसी तरह से ही धूमधाम से मनाते हैं। सो, मैं लेके आई थी कुछ डेकोरेशन का सामान। और हमेशा हम देवी की बर्थडे अलग अलग जगहों में सेलिब्रेट करते हैं, जैसे हम घर पे भी करते हैं, हम बाहर भी जाते हैं और हम उसके लिए कुछ स्पेशल करने की कोशिश करते हैं। ऑब्वियसली हर पेरेंट्स ही करने की कोशिश करते होंगे। ऑब्वियसली आप लोग अपने बच्चे की बर्थडे कैसे सेलिब्रेट करते हो मुझे ज़रूर बताइएगा। और बर्थडे ही नहीं, कोई भी इवेंट हो आपके घर में, किसी का बर्थडे हो या कोई भी ऐसा छोटा सा इवेंट भी आप इस तरह सेलिब्रेट करो कि वो कोई बहुत बड़ा इवेंट हो, क्योंकि वो कहते हैं ना कि अपना हर दिन ऐसे जियो जैसे वो आखिरी हो। सो दिन ऐसे सेलिब्रेट करो कि बस यही दिन है। तो अपना छोटा हो या बड़ा हो, इवेंट हमेशा अच्छा से अच्छे से सेलिब्रेट करना चाहिए, हंसी खुशी धूमधाम से एंजॉय करना चाहिए, क्योंकि ये ज़िंदगी एक है और हमें इसे भरपूर तरीके से जीनी है। सो, मैं कर रही थी अपने बेबी बर्थडे, बेबी का बर्थडे इवेंट सेलिब्रेट और डेकोरेट भी हम साथ में कर रहे थे। और मैं इस बैलून में हवा भर रही थी और हम साथ साथ डिस्कस कर रहे थे कौन सी चीज़ किस दीवार पे लगानी है। सो, मैं अपने हस्बैंड से कह रही थी एक दफ़ा सारे बैलून्स में मैं हवा भर दूँ, फिर हम साथ में ही बैलून्स लगाएंगे। और साथ ही साथ मुझे डर भी लग रही थी ये कहीं बैलून मेरे हाथ में ना फट जाए, क्योंकि मुझे इनकी आवाज़ से बहुत ही डर लग रहा था। और साथ साथ हम खेल भी रहे थे इन बैलून के साथ, बहुत इन्जॉय करते। मैं ये भी सोच रही थी फटाफट हमें डेकोरेशन ख़त्म करनी होगी, क्योंकि यहाँ के दस और पाकिस्तान के बारह बज चुके होंगे और ऑब्वियसली हमारे दोनों घर वाले हमें कॉल पे कॉल करते हैं बिल्कुल टाइम पे ही। सो डेविक का रूम हो गया था डेकोरेट और सबकी कॉल्स आना भी शुरू हो गई थी। सो ये था मेरे बच्चे का रूम और हैप्पी बर्थडे था वो जब हम डेकोरेट कर रहे थे और हमने उसको बाहर रख दिया था। और फिर जब हम रूम में लेके आए तो वो बहुत ज़्यादा खुश था ये रूम देख के। सो, और हम जब बाहर जाएंगे तो उसका भी मैं व्लॉग ज़रूर बनाऊंगी। Thank you for watching and subscribe to my channel.